असलाम अलेकुम आप हैं बागबानी चैनल के दोस्तों आज मैं आपको इस तरह खर हैंगिंग पॉट्ट हैंगिंग पॉट्स लगाने वाला एक स्टैंड के बारे में आपको मैं बताना चाती हूँ यह मेरे घर पे मैंने खुट बनाया हुआ है दोस्तों इसमें सब कुछ वेस्ट ही है आपको बताते हूँ कैसे हम वेस्ट मेटीरियल से ही हम लोग इतने अच्छे अच्छे पाउधे हमारे घर पे उगा सकते हैं अच् हमारे घर में ऐसे यह रीपर्स बहुत सारे ऐसे रीपर्स बच चुके थे तो यह सब वेस्टेश ही था तो मैंने इसको क्या किया पहले इसको मैंने पेंट कर लिया और इसके बाद यह देखिए कील लगा दिये मैंने इस तरफ इस तरफ और यहां पे ऐसे इस तरफ इस तर इसको रखे इसको concrete डाल दिया और इस तरह से इसका stand तयार हो गया और उसके बाद मैंने इन पॉट्स का यह पॉट्स नहीं है दोस्को एक्चली यह है वेस्ट बॉट्ल्स वह आते हैं न उन्हीं के बॉट्ल्स है यह उन बॉट्ल्स को मैंने यहां से कट किया और इसको थोड इतना अच्छा सा। एक हैंगिंग स्टैंड बन गया और देखिये दोस्तों और देखिये कितनाफ्छा सा यह अलगने लगा है अभी इदेखिए यह देखिये दोस्तों कितना अच्छा एकyard बन गया हमारे हिए और यसको न दुस्तों हम कहीं पर भी हमारे गौडन में कहीं पर भी इसको हम रख सकते हैं हमें जहां थोड़ा पॉर्ट नहीं रख सकते हुड़ा हम लोग हमेरे पासं जगा नहीं है वैसे जगा वैलकुनिस में इसको ऐसे बना के हम रख सकते हैं यहीं स्टैन्ट में हम पांचे पौध्धे लगा सकते हैं पांचे पॉट्ष इस तरह से हम हैंग कर सकते हैं और दोस्तों यह भी देखिए इस हैंगिंग वाले बर्श gleichen छुटे-छूटे रसिया खिर्षिया भी यह शू के लेश है दूस्तों सब कुछ वेस्ट मेटीरियल ही है इसको फेक नहीं था बहर लेकिन मैंने इसको अपनी ही अडिये से इस तरह से एक स्टैंड बना दिया और इस स्टैंड इतना ब्यूटीफूल लग रहा है कि यह कि इतना अच्छे से पौधे वह अच्छे से चल रहे हैं और यहां यहां पर फूल भी आ चुका है और यहां देखिए और छोटे-छोटे कलियां भी आ रही है यह देखिए दोस्तों यह कुलिये से कितना अच्छे से चल रहा है देखिए दोस्तों कितना बड़े इसमें पौधे भी बहुत बड़े-बड़े हो रहे हैं अच्छा दोस्तों कि वीडियो इतना ही नए नए पौधे लगाते रहिए और खुश रहिए अल्ला हाफिस